मैं तो अपने गांव के मतदाताओं से फिर यही अपील कर रहा हूँ कि मेरा गांव तो बहुत एजुकेटेड है यार, इनकी ये बातें समझो कि आप आपको जो बरगला रहे हैं, आप ये देखिए बढ़ा कौन रहा है इनको, जिसके पास पैसा है, जो चुनाव लड़ रहा है, जिनका एजेंडा यही है कि मैं ये सरपंच बन के ना पैसे कमाऊंगा, तो ये तो जाहिर सी बात है कि वो अपने बच्चों का भविष्य सेव कर रहे हैं और उन बच्चों का भविष्य बर्बाद कर रहे हैं। उनके माँ बाप उनके माँ बाप की आंखों में झाँक के देखिए कि उनके माँ बाप ने क्या क्या अरमान पाले थे, उनकी आंखों में देखिए कि क्या सपने पाले थे।
सर आप ये बताएं कि जिस प्रकार से इलेक्शंस के अंदर देखा जा रहा है कि धन बल का प्रयोग हो रहा है और जगह जगह शराब पकड़ी जा रही है, तो क्या आपको भी लगता है कि धन बल ही सिर्फ एक जरिया रह गया इलेक्शन लड़ने का या जीतने का?
देखिए, मेरी शुरुआत इसी एजेंडे को लेकर हुई थी और गांव का विकास तो खैर था ही था वो मुख्य मुद्दा, लेकिन शुरुआत मैंने इस बुराई को ख़त्म करने की सोच के ना जो ना ये चुनाव में हिस्सा लिया था और मेरा एजेंडा वही चल रहा अब भी, और मैं अपने विचार लोगों के सामने रख रहा हूँ। गाँव में बीस पच्चीस दिन से मैं भी घूम रहा हूँ और उनको समझा रहा हूँ कि भाई नहीं, ये बहुत बुरा जो है ना वो चल रहा है, ये धन बल का जो लोग प्रयोग कर रहे हैं, कोई कह रहा है मैंने पच्चीस हज़ार की शराब बांट दी, कोई कह रहा है तीस हज़ार की शराब बांट दी, कोई कह रहा है हमने पच्चीस लाख खर्च कर दिए।
हम्म हम्म।
तो आप ये बताइए जिस हिसाब से ये खर्चा कर रहे हैं तो वो तो कोई कह रहा है कि मैं तो कर्जा उतारने के लिए जो ना वो ये सरपंची का चुनाव लड़ रहा हूँ। तो आप ये बताइए कि वो कर्जा उतारेंगे, गांव का विकास करेंगे। और जब मैं लोगों के सामने अपना एजेंडा लेके जा रहा हूँ, उन लोगों की ये बात समझा रहा हूँ कि भाई इसमें जो ना ये यंग जनरेशन है, इसको ये ख़राब करने पर तुले हुए, देखिए इन बच्चों का भविष्य बर्बाद करने पर तुले हैं, अपने स्वार्थ के लिए अपने बच्चों का भविष्य सेव कर रहे हैं, लेकिन उन बच्चों का भविष्य बर्बाद कर रहे हैं। ठीक है, तो ये जो ना बहुत ही पॉजिटिव रिस्पॉन्स पब्लिक की आ रही है और खुल के बोलने में लगे लोग और बड़े मतलब ध्यान से इन चीज़ों को सुन रहे हैं। और मैंने ये चर्चा भी सुनी कि जगह जगह जब मैं विचार रखना हूँ तो इस इन बातों पे जब भी आज पता है आपको लोग वहाँ इकट्ठे होते हैं, चुनाव का माहौल है, तो वहाँ पे बैठ के यही चर्चा करते हैं कि नहीं यार ये बंदा एक बहुत अच्छा एजेंडा लेके चल रहा है, उसकी मुझे बहुत अच्छी पॉजिटिव रिस्पॉन्स मिल रही है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। जी।
तो मैं चाहता हूँ कि भाई सबका सहयोग अगर मुझे मिले तो मैं इस बुराई का अंत कर सकता हूँ।
जी। अगर इस प्रकार से धन बल का इस्तेमाल करते हुए अगर कोई जीत भी जाता है, मैं अ, सभी सरपंचों के बारे में बात कर रहा हूं, अगर कोई जीत जाता है तो अगले पांच साल उस गांव का भविष्य किस प्रकार से देखते हैं?
ये तो भाई भविष्य कोई सहज ही अनुमान लगा सकता है कि उस गांव का भविष्य क्या होगा। जब बंदा इतना खर्च करके आ रहा है तो नेचुरली है कि वो तो पहले सबसे पहले तो रिकवर करेगा, रिकवर करने के बाद में वो अपना कर्जा उतारेगा या और कुछ करेगा।
हम्म हम्म।
तो गांव तो विकास के लिए भूल जाओ आप, ठीक है।
हम्म हम्म।
और भाई मैं तो अपने गांव के मतदाताओं से फिर यही अपील कर रहा हूँ कि मेरा गांव तो बहुत एजुकेटेड है यार, इनकी ये बातें समझो कि आप आपको जो बरगला रहे हैं वो कवच से बाहर निकलिए, पुरानी परिपाटी छोड़ के ना आइए, एक बार बाहर आइए, छोड़िए ये छोड़िए कि भाई ये ये घर का है, ये बाहर का है, मेरा तो सारा गांव मेरा घर है।
हम्म हम्म। जी।
और आइए मेरा साथ दीजिए, और मैं आपको यकीन दिलाता हूँ इस इस धारणा को मैं बदल के रख रहूँगा।
जी। लेकिन गांव के अंदर ये भी देखा जा रहा है कि आजकल छोटे छोटे बच्चे बुराइयों की तरफ बढ़ रहे हैं, शराब की तरफ बढ़ रहे हैं, या इस तरीके की चीज़ें, घटनाएं, क्योंकि लगातार गांव के अंदर भी चरस, गांजा, स्मैक वगैरह की चीज़ें पकड़ी जा रही है और उसके अंदर जो संलिप्त बच्चे हैं वो बहुत छोटी उम्र के हैं, तो इस पे क्या कहना चाहेंगे?
आप ये देखिए बढ़ा कौन रहा है इनको, जिसके पास पैसा है, जो चुनाव लड़ रहा है, जिनका एजेंडा यही है कि मैं ये सरपंच बन के ना पैसे कमाऊंगा, तो ये तो जाहिर सी बात है कि वो अपने बच्चों का भविष्य सेव कर रहे हैं और उन बच्चों का भविष्य बर्बाद कर रहे हैं। ठीक है, आदमी इतना स्वार्थी भी नहीं होना चाहिए कि भाई उन बच्चों का भविष्य बर्बाद करके अपने बच्चों का भविष्य सेव कर रहे हैं।
जी।
अरे कम से कम ये तो सोचिए कि उनके माँ बाप उनके माँ बाप की आंखों में झाँक के देखिए कि उनके माँ बाप ने क्या क्या अरमान पाले थे, उनकी आंखों में देखिए कि क्या सपने पाले थे। ठीक है, जैसे आपके बच्चे हैं वो भी बच्चे हैं, वो भी तो वो भी तो कुछ अरमान लेके आगे बढ़ रहे हैं ना।
जी।
तो ऐसा मत कीजिए कि समाज में ये जहर मत घोलिए, अपने स्वार्थ के लिए ये मत करिए। एक एजेंडा लेके चलिए कि इन बच्चों का भविष्य बनाएं, और मैं उसी एजेंडे पे चल रहा हूँ कि इन बच्चों का जो है भविष्य सुरक्षित करूँ।
आप जो जनता है, चाहे वो किसी भी गांव की हो, जो अपने लिए एक सरपंच चुनने जा रही है, उसको क्या संदेश देना चाहेंगे?
भाई मेरा संदेश तो ये है, देखिए आपका एक एक मत इतना कीमती है, वो आपके गांव का भविष्य बना सकता है, आपके भविष्य बिगाड़ सकता है। और ये तो ये मानिए कि मैंने एक ये धर्म युद्ध छेड़ा है और इस धर्म युद्ध में आपकी वोट रूपी आहुति अनिवार्य है। और सभी आ, मेरे समस्त ग्रामवासियों से अपील है, मेरा चुनाव निशान ये नारियल का पेड़ है और ये तो सभी को विदित विदित है कि नारियल बहुत ही शुभ होता है, तो सारे काम शुभ शुभ करिए और गांव के विकास में आगे बढ़ने के लिए मेरा सहयोग कीजिए। और सभी पढ़े लिखे, ये नहीं चेंज तो करना पड़ेगा पढ़े लिखों को, पढ़े लिखे समझाइए, अपने अपने परिवार को समझाइए कि पुरानी परिपाटी छोड़ के उस कवच से बाहर आइए। जो लोगों ने एक कवच बना के रखा हुआ है कि आपको नहीं उसी एजेंडे में आपको बांध के रखेंगे, वही पुरानी घिसी पिटी बातें लेके आएंगे, ये करेंगे वो करेंगे, कुछ नहीं करना धरना, वो सिर्फ अपना एजेंडा ही को लेके चल रहे हैं कि मैं सरपंच बनूंगा तो मैं ये करूँगा, कर्जा उतारूंगा, पैसे बनाऊंगा, वो बनाऊंगा। वो चीज़ को छोड़िए, आप गांव के विकास पे ध्यान दी दीजिए। हमारा गांव तो इतना पढ़ा लिखा है कि वो अपने भले बुरे का खुद सोच सकते हैं। मेरे भाई जागिए, अभी समय है, अब नहीं जागे तो फिर ये समय निकल जाएगा, फिर उसके बाद में आप कुछ भी करते रहिए, कुछ हाथ नहीं लगेगा आपका।
बहुत बहुत धन्यवाद सर।
धन्यवाद अमित जी। और एक बार फिर से मैं सभी मतदाताओं से अपील करता हूँ, अपना मतदान कीजिए। आपके मत की कीमत बहुत ज़्यादा है, आपके गांव का भविष्य आपके हाथ में है। जय हिंद, जय भारत, जय बाबा अब्दुल्ला की।
अब फैसला आपके हाथ में है, गांव आपका रहेगा और सरपंच भी आपका रहेगा। तो चुनना आपको है तो आप अपने अधिकार का प्रयोग जरूर करें, लेकिन चुने उसी व्यक्ति को जिसके विचार आपके गांव के हित में हों। अगर आप किसी ऐसे व्यक्ति को चुन लेते हैं जो कि आपके गांव को विनाश की ओर ले जाता है, तो फिर आपका गांव लगातार गिरते हुए स्तर की ओर ही जाएगा, उठना बहुत मुश्किल हो जाएगा। नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।
खुल गया है बेरली कला में एकमात्र हॉलमार्क का showroom, Hiralal and sons jeweller. हमारे यहाँ सोने चांदी व हीरे का सामान तैयार मिलता है, वह ऑर्डर देने पर तैयार किया जाता है। हीरालाल एंड सन्स ज्वेलर्स, मसीत वाले, मेन रोड नजदीक बस स्टैंड, गांव Berli Kala, Rewari. Contact number seven zero two seven one seven eight zero three eight, nine four double six eight six three one eight seven, nine zero five zero double five one six five two. एक बार सेवा का मौका अवश्य दें।